नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जो अभी आपने डेमो देखा है, कुछ इस तरीके से ही नोएडा में supertech की तिरानवे ए सेक्टर में बनी बिल्डिंग को गिरा दिया जाएगा 28 अगस्त 2022 को। सुप्रीम कोर्ट ने नोएडा के 40 मंजिला ट्विन टावर को गिराने का रास्ता साफ कर दिया है। दोनों टावरों को ढाने के लिए 3700 किलो विस्फोटक इस्तेमाल किया जाना है। चीफ इंजीनियर उत्कर्ष मेहता ने बताया है कि हमने पूरी इंतज़ाम कर लिया है, अगर कोई बड़ी परेशानी नहीं आई तो 28 अगस्त 2022 को दोनों टावरों को तय समय के अनुसार गिरा दिया जाएगा। टावर को गिराने में सिर्फ 15 मिनट का समय ही लगेगा। विस्फोटक प्राइमरी और सेकेंडरी होंगे। एपेक्स में 11 और सियान में 10 प्राइमरी विस्फोट किए जाने हैं, जबकि दोनों टावरों में सात-सात सेकेंड ब्लास्ट होंगे। ट्विन टावर के परिसर में एक्सपर्ट के अलावा किसी और को जाने की अनुमति नहीं होगी। Supreme court Emerald Court twin tower में विस्फोट लगाने का काम 24 अगस्त तक पूरा हो जाएगा। 28 अगस्त को महज 9 सेकंड में दोनों टावरों को ध्वस्त कर दिया जाएगा। इसके बाद 60,000 टन मलबे का निस्तारीकरण एक बड़ी चुनौती होगी। दोस्तों मैं अब आपको बता दूं कि ये टावर कब बना, क्यों बना, इसके इतिहास के बारे में आपको मैं बताना चाहूँगा। इसका इतिहास बहुत पुराना है। noida authority के द्वारा साल 2006 में supertech बिल्डर को सेक्टर तिरानवे ए में 17.29 एकड़ की ज़मीन में आवंटित की गई थी, जिसमें Emerald Court group housing project के तहत 15 टावरों का निर्माण किया गया है। निर्माण किया गया था। सभी टावरों में 11 मंजिलें बनाई गईं। साल 2009 में noida authority के पास supertech बिल्डर ने एक रिवाइज प्लान दिया, जिसके अनुसार एपेक्स और सियान नाम के दो टावरों को जोड़ने के लिए एफएआर खरीदा गया। बिल्डर ने दोनों टावरों के लिए 24 फ्लोर का प्लान मंजूर कराया था, लेकिन इस पर 40 फ्लोर के हिसाब से आठ सौ सत्तावन फ्लैट बना दिए। आधे से ज़्यादा फ्लैट की बुकिंग भी हो गई, लेकिन बाद में खरीदारों ने इसका विरोध शुरू कर दिया। विरोध के बाद इस मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने याचिका खारिज दाखिल कराई। इलाहाबाद हाई कोर्ट में याचिका दाखिल कराई।
जिसमें 11 अप्रैल 2014 को दोनों टावरों को गिराने का आदेश दिया। इसके बाद यह सुप्रीम मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। बत्तीस और उनतीस मंजिल ऊंचे टावर को सियान नाम के इन दोनों टावरों को 28 अगस्त को ध्वस्त कर दिया जाएगा। हर दिन यहाँ सुबह सात बजे से शाम को सात बजे तक बारूद लाने का काम किया जाता जाता है। बारूद लाने के बाद महज नौ सेकंड में ये दोनों टावर ध्वस्त हो जाएंगे। ब्लास्ट के लिए विदेश से दस इंजीनियर साइट पर बुलाए गए हैं और दस फ्लोर में बारूद लगाया गया है। रोज़ लग रहा है बारूद। ढाई सौ किलो विस्फोटक नोएडा पुलिस की सुरक्षा में रोज़ पलवल से टावर में लगाने के लिए ढाई सौ किलोग्राम विस्फोटक लाया जाता है। दोनों टावरों को ध्वस्त करने में लगभग तीन हज़ार सात सौ किलो विस्फोटक लगाया जाएगा। टावर को ध्वस्त करने के बाद लगभग साठ हज़ार टन मलबा निकलेगा, जिसका निस्ताकर निस्ताकरण करना एक बड़ी चुनौती होगी। दोस्तों, अब मैं आपको बता दूं कि ये एक बहुत बड़ी बहुत बड़ा घोटाला भी है जो समय पर रह के इसका ध्यान नहीं दिया गया। यहाँ पे एक्चुअली क्या है, पार्क बनना था, पार्क की ज़मीन पे दो टावर खड़े हो गए और टावर धीरे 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 बन के चालीस मंजिल तक के भी टावर बन गए। उसके बाद पता चलता है कि ये टावर इलीगल है। वहाँ के आसपास के लोगों ने ऑब्जेक्शन किया और फिर वो कोर्ट गए, हाई कोर्ट गए, फिर हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट गए। सुप्रीम कोर्ट ने भी टाइमलाइन दे दिया है कि इतने टाइम में आपको इस टावर को गिराना है। हालांकि एक पिछली एक दो डेट मिस कर गई है, काम नहीं हो पाया था वहाँ पर गिराने का, क्योंकि बाहर की एजेंसी आई हुई है, noidaauthority भी मिलके इसको गिराने का काम कर रही है। लेकिन अब तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है। तीन से चार दिन बचे हैं जब इस बिल्डिंग की जगह पे सिर्फ मलबा ही मलबा होगा। और मलबे को हटाने की भी एक बहुत बड़ी चुनौती है। इतनी बड़ी तादाद में मलबा कहाँ ले जाया जाएगा, कहाँ पे इसको फेंका जाएगा, ये भी देखने वाली बात होगी। और जिस दिन ये 28 अगस्त 2022 को बिल्डिंग गिराई जाएगी, टावर गिराए जाएंगे, उस दिन बहुत सारे रूट नोएडा के डाइवर्ट कर दिए जाएंगे, ख़ास तौर से एक्सप्रेसवे या सेक्टर तिरानवे के आसपास वाले जो रोड हैं वो, और इधर हाजीपुर राइट रेड लाइट। कुल मिला के ये है कि नोएडा ट्रैफिक पुलिस पूरी तरीके से इस पे काम कर रही है और जिस दिन ये गिरेंगे लगभग काफ़ी टाइम तक बहुत सारे रोडों को डाइवर्ट कर दिया जाएगा ताकि किसी को आने जाने में दिक्कत ना हो।
और वहाँ रहने वाले जो मात्र 9 मीटर की दूरी पर रह रहे हैं, 7000 परिवार बताए जा रहे हैं, 7000 की तादाद में लोग रह रहे हैं और उनकी गाड़ी भी है, बच्चे भी हैं, सामान भी है। तो उनको noida authority ने उनकी गाड़ियों को उनको सुबह 7 बजे से शाम को 4 बजे तक दूसरी जगह रहने के लिए कहा है। जिसके पास एक से ज़्यादा दो गाड़ी हैं, तीन गाड़ी हैं, तो उन गाड़ियों की पार्किंग की व्यवस्था भी noida authority ने की है, ताकि किसी भी तरीके से किसी भी माल का, जान का, किसी भी चीज़ का नुकसान ना हो। पूरी सतर्कता के साथ noida authority और जो विदेश की कंपनी इसमें लगी हुई है वो हर एक बारीक से बारीक पॉइंट को देखते हुए इसको गिराने का काम कर रही हैं। दोस्तों, मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मैं Noida, greater Noida, Yamuna authority, Jewar airport, Prithla गोल चक्कर पे जो अपन का फ्लाईओवर बन रहा है, ग्रेटर नोएडा वेस्ट मेट्रो और भंगेल वाला जो एलिवेटेड रोड बन रहा है, उन सब पे मैं बारीकी से नज़र रखता हूँ। और जैसा nbcc के प्रोजेक्ट चल रहे हैं, आम्रपाली कर आम्रपाली के nbcc प्रोजेक्ट कर रही है, उन पे भी मेरी काफ़ी बारीकी से निगाह रहती है। और मैं कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ से अच्छी और ताज़ा इन्फॉर्मेशन आपके पास लेके आता रहूँ। इसके लिए मैं चाहता हूँ कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि आप सही और आ, सही अपडेट आपको मिलता रहे। नोएडा के ट्रैफिक रूट का भी मैं वीडियो मेरे आते रहते हैं, कौन सा रूट डाइवर्ट हो रहा है, expressway Meerut, Delhi Meerut expressway, Delhi Meerut metro line, Jewar metro.